हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बात करने वाले हैं दीप रिडियेटर के फाइनल ट्रेलर के बारे में वेल तो मैं इस वीडियो में इस ट्रेलर को ब्रेकडाउन नहीं करने वाला हूँ बलके आपको ये बताऊंगा के असल में ये ट्रेलर है कैसा और इस ट्रेलर की वज़े से हमें फिल्म की स्टोरी का थोड़ा बहुत अंदाजा हो जाता है बल तो क्या है वो चली देखते है सो फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा स्पोईलर अलट कर देता हूँ कि मैं फिल्म की स्टोरी भी डिसकस करने वाला हूँ तो उन सबी चीजों को ध्यान में रखकर आप आगे बढ़िए तो ट्रेलर के स्टार्ट में हमें ये पता चल गया कि युविना इस फिल्म में बॉइट्टी वाइप का रोल कर रही है और उनका बेटा है जेकब जिसका इस फिल्म में नाम है रोरी और यहाँ पर क्विन की पूछताच करने के लिए पिगर को भेजा गया है तो मुझे लगता है वो इस सारे ओपेशन के हैड है और आपने इस ट्रेलर में एक और चीज नोटीस की होगी क्विन और उसका क्रू कुछ इन्वेस्टिकेशन करने जाता है मेक्सिको बॉर्डर पर और उन्हें वहाँ पर मिलता है प्रिडियेटर जिसके बाद शायद क्विन ही एक ऐसा शक्स होता है जो वहाँ से बचकर जिंदा बहार आता है लेकिन मुझे लगता है कि वह वहाँ पर प्रिडियेटर को भी पकड़ने में कामियाब होता है और वो प्रिडियेटर एक गवर्मेंट फैसिलिटी में छुपा दिया जाता है जिसके बारे में किसे भी नहीं पता है लेकिन एक और खास बात ये है कि Queen के पास Predator का हत्यार है जो आप Queen के घर में रखा हुआ है और अब वो हत्यार Queen के बेटे Rory के पास है तो आप इन सब बातों को देखकर ऐसा लगता है कि Predator को वो weapon वापस चाहिए क्योंकि शायद उस weapon में कुछ खास है क्योंकि आपने ध्यान दिया होगा इस फिल्म की एक छोटी सी TV स्पॉट भी आया है जिसमें दो Predator आपस में बात करते है और उनमें से Super Predator उस Normal Predator से ये पूछता है कि वो चीज कहां पर है तो शायद इस पूरी फिल्म में Predator Rory के पीछे लगे होगे क्योंकि Rory के पास Predator की कोई चीज है जो बहुत ही जादा Important है और उसी के लेने के लिए Super Predator भी Space से नीचे आया होगा और सुनने में ये भी आया है फिल्हाल के लिए तो एक rumor है मैं अभी clear कर देता हूँ कि जो पहले Predator को Queen ने पकड़ा है वो एक अच्छा Predator है इस फिल्म में और जो Super Predator है वो इस फिल्म का main villain है यानि इस पूरी फिल्म में Queen और उसकी जो team है वो सभी लोग उस Predator को शायद छुडाएगे और इन सब में उनकी मदद करेगी Olivia का character Casey Berkett तो सुनने में फिल्म की स्टोरी काफी simple लगती है लेकिन मैंने पहले भी कहा है कि ये फिल्म Predator के universe को बचा सकती है क्योंकि ये फिल्म बहुत ही अच्छी बनाई गई है ऐसा सभी critics ने कहा है इस फिल्म को लेकर और मेरी भी काफी ज़ादा उमीदे है इस फिल्म को लेकर क्योंकि भाई मैं भी Predator का बहुत बड़ा फैन हूँ और जैसा कि इस फिल्म को लेकर clear कर दिया गया है कि ये एक R-rated फिल्म है यानि ये फिल्म हमारे इंडिया में adult ही रहेगी तो बात कर ले फाइनल ट्विलर की तो फाइनल ट्विलर काफी ज़ादा अच्छा है इससे हमें काफी सारी डीटेल्स मिली है इस फिल्म की स्टोरी को लेकर जो अब आपके सामने है वेल तो आपकी क्या राय है इस फिल्म को लेकर उस बारे में मुझे कमेंट करकर जरूर बताईएगा और साथ ही साथ अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा झाल झाल जाल कर दो आपको में मुझे कर वाइक कर दो में दो कि झाल भी प्ल्राइगा